Google Pixel 9 Pro का सबसे पहला C A D render image online leak हो चुका है। इस रेंडर इमेज से इसके डिज़ाइन के बारे में काफ़ी कुछ आइडिया लग जाता है और इसके डिस्प्ले के बारे में भी कुछ कुछ स्पेसिफिकेशन आ चुकी है। जिन लोगों को नहीं पता, C A D render computer द्वारा बनाया गया इमेज होता है, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन। पिक्सल 8 और 8 प्रो को गूगल ने अक्टूबर 2023 को लॉन्च किया था। पिक्सल 9 सीरीज़ को आने में भी अभी बहुत टाइम है। ये फ़ोन भी शायद अक्टूबर के महीने में ही देखने के लिए मिल सकता है। गूगल की तरफ से इस फ़ोन के बारे में कोई भी स्पेसिफिकेशन अभी नहीं आया है, लेकिन इस फ़ोन के बारे में ऑलरेडी काफ़ी सारी लीक चल रही है। तो आज के इस वीडियो में रूमर्स और रेंडर इमेज के आधार पर इस फ़ोन के बारे में सब कुछ बताऊंगा। हमेशा की तरह सबसे पहले हम लोग इस फ़ोन के लुक और डिज़ाइन से शुरुआत करते हैं और इस इमेज या फिर ये जो थ्री डी इमेज है उसकी मदद से आप इस फ़ोन के लुक और डिज़ाइन के बारे में पूरी आइडिया लगा सकते हो। इसका जो कैमरा बम्प है उसको 8 सीरीज़ से अलग कर दिया गया है और कुछ इस तरीके से इसका बाइक का डिज़ाइन देखने के लिए मिलेगा। पिछला बार पिक्सल 8 प्रो में गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन मिला था, तो इस बार भी गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन तो होगा ही, लेकिन गूगल अगर अपग्रेड करना चाहे तो गोरिल्ला ग्लास आर्मर का प्रोटेक्शन भी दे सकता है, जो कि गोरिल्ला ग्लास विक्टस से ज़्यादा अच्छा होता है। ऑफकोर्स एल्यूमिनियम का फ्रेम होगा, लेकिन धीरे धीरे जिस तरीके से सैमसंग और एप्पल में टाइटेनियम का फ्रेम मिलता है, उसी तरीके से आने वाले पिक्सल फोन में भी टाइटेनियम का फ्रेम जरूर मिलेगा। I P sixty eight का रेटिंग भी देखने के लिए मिलेगा, डुअल स्टीरियो स्पीकर होगा, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक और मेमोरी कार्ड का स्लॉट, ये तो पिक्सल फ़ोन में देखने के लिए नहीं ही मिलता है। तो इस रेंडर के अनुसार इस फ़ोन का डिज़ाइन कुछ इस तरीके से होने वाला है। अब हम लोग इसके डिस्प्ले के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस रेंडर के आधार पर बोला जा रहा है कि इस फ़ोन में 6.5 इंच का क्यू एच डी प्लस एक सौ बीस हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला एक डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगा। लेकिन पिछला बार 8 प्रो में 6.7 इंच का मिला था, तो मुझे जहाँ तक लगता है इस फ़ोन में भी 6.7 इंच का डिस्प्ले ही हो सकता है। जैसा कि इमेज पर आप लोग देख ही पा रहे हो, डिस्प्ले पूरी तरह से फ्लैट होने वाला है। In display fingerprint scanner, H D R ten plus का सपोर्ट वगैरह, और इस बार बोला जा रहा है 2700 नीट्स का पीक ब्राइटनेस हो सकता है। सैमसंग 2600 नीट्स में आता है, एप्पल बी 2000 नीट्स में आता है, और रेडमी का के सेवेंटी की कौन सा फ़ोन 4000 नीट्स के साथ आता है। और गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 पिछला बार मिला था, तो हो सकता है इस बार गोरिल्ला ग्लास आर्मर का प्रोटेक्शन मिले। डिस्प्ले इसका काफ़ी अच्छा होने वाला है और पिक्सल फ़ोन का डिस्प्ले ऑलरेडी अच्छा ही होता है। अब हम लोग इस फ़ोन के प्रोसेसर के बारे में बात कर लेते हैं, और जैसा कि आप लोगों को भी पता है, गूगल फ़ोन टेंसर चिप के साथ आता है, जो कि सैमसंग के द्वारा बनाया जाता है। इस फ़ोन में टेंसर का चौथा वर्जन देखने के लिए मिलेगा, जो कि चार एन एम फैब्रिकेशन प्रोसेस के साथ आता है, और इसका एंतुतु स्कोर लगभग लगभग सत्रह लाख के आसपास हो सकता है। स्नैपड्रैगन एट जेन थ्री से तो नीचे है, लेकिन ये प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा है। एंड्रॉयड 15 के साथ आएगा, U F S four point zero storage type होगा, L P D D R five X RAM type देखने के लिए मिलेगा। और आप लोगों को भी पता है गूगल सात साल का ओ एस अपग्रेड देता है, यानी एंड्रॉयड 22 तक इस फ़ोन को आप अपग्रेड कर पाओगे। इसका बेस वेरिएंट बारह जी बी रैम और दो सौ छप्पन।
जीबी से शुरू होगा, पिछला बार एक सौ अट्ठाईस जीबी से शुरू हुआ था। अब हम लोग इस फ़ोन के कैमरे के बारे में बात कर लेते हैं। तो प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का मिलेगा जिसमें ओ I S होगा, 48 मेगापिक्सल का एक पेरिस्कोप लेंस या फिर टेलीफोटो लेंस आप बोल सकते हो, जिससे आप फाइव एक्स तक ऑप्टिकल जूम कर सकते हो और पोर्ट्रेट फोटोज़ ले सकते हो। फिर और एक 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने के लिए मिलेगा। और आप लोगों को भी पता है गूगल फ़ोन का जो फ़ोटोज़ होता है वो एकदम एप्पल और आईफोन का टक्कर का देखने के लिए मिलता है। हालांकि वीडियो में थोड़ा सा ये उनसे थोड़ा थोड़ा सा कमज़ोर रहता है, लेकिन इसका फ़ोटोज़ और वीडियो काफ़ी अच्छे आते हैं। इसके सेल्फी के बारे में अभी कोई आइडिया नहीं है कि इसमें कितना मेगापिक्सल का कैमरा देखने के लिए मिलेगा। अब हम लोग इसके बैटरी के बारे में बात कर लेते हैं। तो बोला जा रहा है कि इसमें इक्यावन सौ एम एच की बैटरी मिलेगी और 30 वाट का फास्ट चार्जिंग मिल सकता है। लेकिन हो सकता है जब फाइनल फ़ोन लॉन्च हो तो इसका जो चार्जिंग स्पीड है उसको गूगल बढ़ा दे, वो तो तभी पता चलेगा, लेकिन अभी यही रूमर चल रही है। अभी इसके प्राइस और लॉन्च डेट के बारे में कोई आइडिया नहीं है, लेकिन हो सकता है ये अक्टूबर के महीने में ही लॉन्च हो जाए और इसका प्राइस गूगल पिक्सल 8 प्रो से थोड़ा सा ज़्यादा देखने के लिए मिले। तो यही था आज का वीडियो और मैं आशा करता हूँ कि आपको इस फ़ोन की स्पेसिफिकेशन के बारे में काफ़ी कुछ आइडिया लग गया है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो और हम लोग किसी दूसरे वाले वीडियो में मिलते हैं। सभी को बाय।